तो रामकृष्णी को सबसे पहले बनाना दे दूंगी बनाना खाएंगे तोनों बनाना काट दिया है अपल काट दिया है अपल इनको देती हूं ऐसे स्किन तार के कि दाकि एजी रहे खाने में और उखा लेते हैं अभी वो काटके कुछ के तो यस यह वर वैस उतना बनाना तो कुछ नहीं जोते हैं लगिन अपल तो कुछ ना बढ़ता है कुछते हैं तो चलिए फिर दे देती हूं मैं यह इनको खाने को एक बहिया को दो यह बनाना ऐसे ऐसे खाते हैं ना तुम्हारा भी लगा है हाई एवरिवन नमस्कार सलाम राम राम आप सभी को आशा करती हूं आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे जहां भी होंगे सरक्षित होंगे बहुत देर सारा प्यार आप सभी को वेल्कम बैक तो दप्रीटीस फैमली न्यू की ब्लोग हम लोग भी यह बहुत अच्छे से हैं तो आज का ब्लोग मैं लंच टाइम से शुरू कर रही हूं और लंच में आज बना रही हूं आलू टमा राए प्याम को बुनते से पहले हमारे छेव शक्दकी दोड़्य शार हम कर दो आतना है। मषैन दो पल्कम होना दो बिया हूं और verse लाड़ एका मसाली यूऑ मोथ ठूंदे कर दो नायूं तक तरमिरा में रूको लोसे धिनी आद्या सा आज़ कर चीर बहूं दिया है म गरम मसाला है धनिया पाउडर है हल्दी है और स्वादन साल नमक है बस यही इतना मसाला मैं नॉर्मली मनलब डेली बैसस पे यूज़ करती हूं यह मसाले आप सभी खानों में डाल सकते हैं जब कुछ स्पेशल होता है उसके लिए स्पेशल मसाला होता है लेकिन यहां मतलब आलू के साथ यही मसाले ही चलते हैं तो मैं नॉर्मल सी सबजी बना रही हूं हजबन ने बोला था कि आलू प्यास टमाटर की सबजी अज बना देना तो बस वही बना रही हूं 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 जो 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 मम्み को करें, मम्み को कर दो, इस सब्सक्राइब मम्म को किशी करो, मम्मा को कुछी कुछी दे का दो, Märyen को सब को इतना क्यार दिखाए compartir मुझे आज नहीं दिया जाएगा देख लो मूड के ऊपर नहीं के बापाई भी कर दिया नहीं पुच्ची को ना मम्मी को पुच्ची मुझे मुझे याद आ गया कि मैं इस सटरे को लाइब आने वाली हूँ तो यहां के यूके टाइम पे फोर क्लॉक होगा और इंडिया में साड़े साथ या आठ बजे होंगे चार घंटे साड़े चार घंटे का अंतर है इस समय यूके और इंडिया की टाइम में और बाकी बहुत से लोग फॉलो करते हैं कई कंट्रियों से मुझे तो आप लोगों का प्यार बहुत जगह से मिलता है तो जिनका जैसे टाइम मैच करे तो अगर आप लोग जोईन करना चाहो तो बेशका सकते हो मैं अपने ब्लॉग में इसलिए बता रही हूँ कि लास टा तो ये भी सात ही सात रहेंगे दोनों तो यह हां आपको जायराम ने किया आते ही जान गया कि एजान अगया की कैमरा चल रहा है तो ऩो यस ऐसे ही पीच्छी आजा hey रहें जहां रहूंगी तो सब्जी मेने ध्रनिया के और उसको बस पीछे के साइड में ट्रांस्फर कर दि है गैस रोटिया बना लोंगी क्योंकि सभी आ रहे हैं बच्चे रास्ते में हैं अक्चली यह ब्लोग है फ्राइडे का फ्राइडे इद थी इद वाले दिन का ब्लोग है तो जो पूरे दिन मैंने रिकोर्ड किया वह सारा कुछ आपके साथ मैं आज शेयर कर रही हूं मेरी त खाने में बहुत अच्छी थी खटी-खटी सी सब्ची और फिर यहां बच्चों के साथ मेरामकृष्ण के साथ बैठी हूं और इनके पापा आज जल्दी आ जाते हैं जैसे फ्राइडे को यह हाबडे ही वर्क करते हैं तो यह आज यह आ जाएंगे बारा बजे तो इसलिए मैंने खाना जल्दी बनाया है वैसे नॉर्मली मैं दोपहर तक बनाती हूं लेकिन क्योंकि आज इनको जल्दी आ जाना है तो इसलिए मैंने खाना पहले बना लिया है और यहां मैं आपको फ्लावर दिखा रही हूं मैंने बोला था ना कि अभी यह कली जैसा है लेकिन यह दो तिन दिन में एक्तम खिल जाएगा तो यह बस खिल गया कर आप लोगों ने वह ब्लॉग देखा होगा तो आपने देखा हो कितनी अच्छी सी चोटी-चोटी कलिया थी और यह खिल गई है तो यह नॉर्मली ऐसे मतलब मैं रखती हूं इसको वैस में ही लगाके अगर वैस अब सब सब सुना देंगे अपल गया है दिखाने कि हम आपल खा रहे हूं वाटाइकां अच्छी लाओ का साओ है राब पैपा को पुची नहीं हां पुची लाओ बुची लाओ उभ मुची लाओ अभी भीगो देगा नहीं खुलिगा थे अब होग नीं कुलिया ऑप्र धिलुक्छ थे मारेने फैं कि आया ब स्दूá थे ह迪ल भीको यह चे आ यह लाँ यह देखो यह देखोट यह देखोट यह देखोट यह सोया लेकर आया कर यह पूलिस पूलिस सव में यह गया थे तो सोया लेकर आए और यह पूल है यह सबजी के दुकान पर फूल मिलेगा कि सब्सक्राइब अरे आलो आलो के साथ यह सोया बनाने वाला वो समझ में आता है लेकिन यह फूल कहां से है यह बताओ पैसे मुझे इसमें कैफ फ्लावर लगे यह बताओ आरे महक आ रही है तो सोया मेथी पालक में महक नहीं आती है कितनी बार मैंने सोया बनाया है तो आज यह प्रेजेंटिंग फूल बाई माई पती देव आज यह फूल बनेगा एर फ्रायर में चलो आज हम एर फ्रायर में फूल बनाते हैं अलू अलू और फूल की सब्जी वैसे फूल की सब्जी बनी है मेरी दादी जो है अगस्त के फूल की सब्जी बनाती थी अगस्त के फूल की पकोड़ी बनाती थी पकोड़ी बहुत अच्छी बनता बनाती थी उसका अनकूठ वाले दिन जब छपन भोग बनाती थी कुछ क यूण पड़ जाता था उसमें जब शपनों में इसको पलक में बनाना पड़ता था है अगस्ट का फूल ऐसे एपल के साइज का होता है कटिंग का वर से बनाती थी टो अरे इसको जो है इसमें आलो मिला के बना लो सोया मेथी फालग बना लो अलु की जरूवति नहीं है पास तो आलो और फूल की सब्जी तो मैंने बनाई नहीं क्योंकि खाना बन चुका था ओल लेडी नेक्स टे बना और ये है आज की हमारी थाली जो मैंने बनाई थी अब फिर बठाए उसके बाद हम विक्स जा रहे हैं मैं और हस्बेन बच्चे आ गए हैं घर पे ही हैं और विक्स इसले जा रहे हैं क्योंकि हमें फ्लोर देखना है वीकेंड में चाहे इस वीकेंड चाहे नेक्स वीकेंड में बंदा आएगा हमने अपॉंट्मेंट ले रखा है लगाने के लिए अगर कुछ और ना हुआ तो कोई रीजन ना हुआ तो फ्लोरिंग चेंज करा दें कारपेट हटवा के आपको मालूम ही है कि रामकृष्णन ने पैंट गिरा दिया था तो अब मुझे खटक रहा है मुझे बिल्कुल नहीं अच्छा लग रहा है मैंने लिविंग एरिया में पेंट कलर यलो यलो सा तो मतलब गंदा सा लग रहा है तो यह डिसाइड किया हस् मैंने कहा कि नई चेंज करा देते हैं और हमारे घर के ही बगल में एक घर बिकने में लगा हुआ है अब यहां पे कोई नहीं रहता है क्योंकि उन लेडी की एक लड़की थी तो लड़की को जो है सारा प्रॉपर्टी जाता है तो लड़की ने इसको सेल में लगा रखा है फिर अपना उनके या उसके परिवार में जो भी होंगे अब वो प्रॉपर्टी उनकी हुई तो उसने सेल में लगा दिया है तो यही विचार हो रहा है कि हम यह ले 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 ब बोलते हैं अपने यूपी में तुक और ताल बैठ पाया तो ले लिया जाएगा तो यस पता नहीं आप लोगों को मेरी लैंगवेज समझ में आती होगी मैं बहुत आउधी टाइप का बोलती हूं अपने जो यूपी में साइड में बोले जाते हैं फैज़ावादी लैंगव में तो कुछ लोगों को नहीं भी समझ में आता होगा लेकिन नहीं आए तो प्लीज आप लोग पूछ लिया करिये हैं तो यहां सिंक देख रही थी जस्ट ऐसे ही देख रही हूं कुछ लेना नहीं है मुझे इसमें से कुछ क्योंकि मेरा किचन तो भी नया ही हमने करवाया पूरा पहले हमने विक्स में भी बहुत किचन अच्छे-च्छे देखे लेकिन समझ में नहीं आया तो हमने फिर वहां से लिया वर इन किचन से लिया था हमने और उसके बाद भी नेक्स्ट स्टेप हमारा है नीचे वाला जो हमारा बाथरूम है उसको रिनवेट कराने का त तो वही सोच रहे हैं कि उसको कब शुरू किया जाये और यहां यह बिन है कुछ बिन तो संसर वाले हैं और कुछ बड़े बिन हैं कुछ छोटे हैं कुछ डबल में हैं जिसमें वेश्ट बिन एंड रेसाइक्लिंग दोनों अभी उस कर सकते हैं लेकिन वह बहुत चोटे होते है ना तो recycling वाला सामान उसमें पूरा नहीं पाता तो प्रिफर हम यही करते हैं कि हम दो बिन अलग अलग रखें तो बिन भी हमें चेंज करेंगे तो पूरा सेट के साथ ही चेंज करेंगे तो वहीं देख रही थी कि वाइट सेट में लगवाओं या ग्रे में लगवाओं तो वाइट में इस तरीके से हैं और यह अलग-अलग है अगर आप अलग-अलग लगवाना चाहो तो अलग-अलग भी लगवा सकते ह कुछ कहीं से कुछ कहीं से ऐसे लेके लेकिन अगर आप पूरा सेट में सेटिंग कराओगे तो तो उसका डिफरेंट चार्ज पड़ेगा और इस्टालेशन का भी पड़ता है तो बस यहां वही मैं देख रही हूं कि कौन सा लूंग कैसा सही रहेगा तो अब मैं जा रही हू शावर रूम की तरफ तो अभी जो है हमारा शावर रूम बीच में साइड में दिवाल उठा है तो उस दिवाल को हम तोड़ कर ऐसे हम इसको इस तरीके से शावर रूम लगवाएंगे डोर के साथ यही प्लानिंग चल रही है और जब ऐसे सेटिंग के साथ पुरा लगा ल मतलब सेट इस तरीके से ऐसे है यहां पर तो यह पूरा एक सेटिंग है और अभी उधर आगे मैं दिखाती हूं यह दूसरे टाइप का है तो हमारा जो नीचे वाला जो एरिया है वो कुछ इतना ही स्पेस है तो उसी स्पेस के हिसाप से मैं देख रही हूं जिसमें हमारा स यह है नीचे वाला शावर रूम में यह ना यह किचन में भी नहीं है किचन से पहले ही पड़ता है जैसे बहुत से लोग होते हैं किचन में पसंद नहीं करते तो यह हमारा किचन से पहले ही है किचन में बिल्कुल नहीं है किचन हमारा उसके बाद पड़ता है यह कोरिडोर कोई आया गया तो चला जाए नहीं ऊपर जा सकता और इसी वज़ा से रेंट पर भी हमने रूम दिया था क्योंकि नीचे हमारे शावर रूम लगे थे सेपरेट था हम लोगों से कोई वास्ता नहीं होता था रेंटर्स का तो यह किस तरीके से है तो बस अभी देख रहे हैं ऐ दम से पागल हो जाओ इतने अच्छे फ्लावर प्लांस कप्स के शॉबम लगे होते हैं छोकलेट्स होते हैं चोकलेस का तो मैं बर नहीं हूं बट कप्स और शोवख़ें इस चीजह मुझे ज्याधा अच्छी लगती हैं और यह कप्स देखकर पस यहीं मन किया कि ले लूं तो हस्बिन ने बोला कस्वेरस से तुम्हारा पेट नहीं भरता है और जो करने आई हो पहले वह कर लेते हैं, तो हम गए थे यहाँए तो प्लांच और लेने के लिए तो प्लांच तो मिला नहीं हम गए थे लेने प्लांच है गेंदे का फूल लेकिन जो गेंदा होता है जो बड़े-बड़े वाले वो गेंदा हमें चाहिए थे वो उसको बताया उन्होंने की six week के बाद आना शुरू होगा अभी यहाँ पे छोटे-छोटे थे तो वही वो वाले लिये नहीं हमने क्योंकि husband को नहीं अच्छा लगा बोले कि यह बहुत छोटे-छोटे वाले हैं विख्रे-भिख्रे सी पत्टिया इसकी होती है तो हमें वह बंदे-बंदे वाले फूल होते ना जो लोग लगाते हूं कि उनको पता होगा मैं क्या कह रही हूं वो वाले जो बंधे बंदे वाले होते हैं वो अच्छे लगते हैं और यह अहां पर hanging planter था और यह उसका बना हुआ है जो coconut होता है उसके बार की यो skin होती है हाड वाली इसको हम तोड़ तोड़ के निकालते हैं यह उसी का बना है तो यह सारे रियल प्लांट हैं देखकर ही मन कर रहा था कि बस सब उठा ले चलूं सब ले चलूं तो ले जाओं तो रखूं कहां और रामकृष्ण की वज़ा से कुछ नहीं रहने पारता है और इधर मे सारे अर्टिफिशियल प्लांट थे जो आपको दिख रहे थे पिंक में और यहां पे वास रखा हुआ था यह वास देखकर भी बड़ा प्यारा लग रहा है सब फिश के डिजाइन में हैं लेकिन वही है कि यह बचने नहीं पाएगा थोड़ा और बड़े हो जाएं समझद गुमते गुमते इस तरफ आए एक मुझे यह लेना है अभी हमारा जो कार्पेट है वह ठीक है अभी वहां नहीं रख सकते हैं तो हमने कहा कि आगे चलके लेंगे तो अभी बोक्स लिया है तूल बढ़ गया बोक्स चोटा हो गया तो हमने दूसरा ले लिया है और वह दो तीन बार ऐसे यह कर चुके हैं अपने उपर गिरा लिया तो हम यह लिया है इसको जो है लगा के और एटलीस कम से कम कुछ तो सिक्योर रहेगा दर्वाजा बन कर दिया करेंगे ताकि यह खोल ना पाए क्योंकि यहां के अंदर के घरों में लॉक तो होता नहीं है हमने लगवाया है केवल यहां में डोर पे लॉक होता है और जहां और गाडन साइड में ही लॉक होता है बाकि रूम सो गयरा में लॉक नहीं होता है जो इंटीरियल वारे डोर होते हैं उसमें आपको अपने हिसाब से लॉक लगाने पड़ते हैं तो सारे रूम में तो हमने लग है चाइल्ड रूम में नहीं होता है बाकी और सब जगहां पे है चाइल्ड रूम में होता है लेकिन चाइल्ड के हिसाब से लॉक होते हैं वह पर लॉक नहीं होता तो हम इसको यहां पे लगा रहे हैं यह देखो यह देख लो कोई बीची जिन से बचनी हथोड़ी दे रहा है कि वहाँ उठोको इसक्रू करने की जिरोद नहीं है सोड़ी से ठोको पापा पापा वाव इसमें कुछ वाउ ही नहीं है अब तुम वहाँ बाहर नहीं जा पाओगे तुमको रोक थाम के लिए ये सारा उपाय हो रहा है तो जो आता नहीं हम लोग यहां इसको क्या सिटकनी बोलते हैं काइंड आप सिटकनी अभी इसको बोलते हैं कैबिन हुक अभी ये खोल नहीं पाएंगे अटलीस कम से कम उधर तो जाने का डर नहीं रहागा वो उतना बड़ा भारी गिरा लेते हैं दो बार गिरा चुके और वह वैसे तो लाइस पर होता है लेकि फिर भी डर होता है बिल्कुल से उधर से कोई आता हो तो दोर खोलने में भी होता है कि हां पीछे यह हैं तो नहीं वहां रखा है तो यह हमने इसको लगा दिया है यहां पे अटलीस कम से कम अब जो है इनको बाहर जाने के लिए थोड़ा सा हम निश्चिंत रहेंगे कि यह अपना शूराय किरा नहीं लेंगे उसके बाद जो भी दोर खोलता था ना तो इकदम भडाक से पीछे जाके लगता था तो इस व शुआ खोलने पर यह हाफ यहीं तक खुलेगा मतलब इतना हाफ नहीं आप आराम से आ जा सकते हो लेकिन यह जी जीदे जाके दीवाल में नहीं लड़ेगा तो हसबें ने कि दो यह भी ले लिये थे वहीं विक्स से ही हमने लिया था एक हमने यहां लगा दिया एक हमें करके लगाना पड़ेगा कोई ऐसी चीज देखकर हम लाएंगे फिर आगे यह एक हमने लगा दिया है डाइनिंग रूम में डाइनिंग रूम का भी ऐसे बिल्कुल खोलने से पीछे के दी वाल में जाके उसका हैंडल लगता था तो वाल तूटने का डर हो जाता था तो इस व प्लांट से हम लेकर जो आए यह हमने थोड़ा सा प्लांट भी ले लिया था एक प्लांटर लिया था स्ट्रॉबरी यह प्लांट है और एक है दो है इसमी टमाटर का और दो है स्ट्रॉबरी का तीन है स्ट्रॉबरी का और यहां पर देख लीजे जरा इनकी बदमासी यह श हजबन ने बोला कि अभी यही टाइम है अगर लगा देंगे तो लगना होगा तो लग जाएगा तो बड़ी हिम्मत करके सब चीजें लेकर आएं हैं लगा रहे हैं अगर लग गई तो ठीक है नहीं लगा तो नेक्ष्ट बार टाइम से हम नहीं लगाएंगे क्योंकि हर बार लगाती हूं कुछ न कुछ और पता नहीं एक्सपीरेंस ना होने की वज़ा से क्या है नहीं रुक पाता है वैसे लगाया मैंने लास्ट टाइम जब था तो इंडिया चले गए जब तक उसको जल गया सारा प्लांट हमारा उसी टाइम पर जुलाई अगस्त मे तो लास्ट टाइम उसके पहले रहे ता जब अच्छा सा घुप टमाटर का भाता करेट हूँ था और यहां लीली लाए थे तो दो तो हमने गम्ले में लगा दिया है एक में में हैं तो इस में शीट झालने में हमारा इतन में प्रफ्वल्अ मारकर गवाएं समया। हम्नी कि हो घ्राइब दीए लगा दिया है कि मालूम रहे कि यहाँ रीए है और एक तुर्व historici लगा इसमें सारे खोजय के गयरा हैं को कमबर से सब लगाए हैं देखते हैं किया क्या होता है क्या самой होता शोष इका शना बहुत ज्यादा पाश्मnaire नहीं है फिर हमने स्ट्रोब्री गयरा यह लेकर आए थे यह बच्छों दिया और उसके बाद ये खान भाई आ गये थे तो खान भाई एद आये थे एद मुबारक बोलने सबको हमारे हस्बंड के दोस्त है ये तो हमारा इनका कम से कम हो गया होगा 15 साल करीब रिलेशन्शिप इनसे दोस्ती तो ज्यादा तो मैंने हम लोग नहीं कुछ ऐसा इद ही है यहां पर यह खान भाई हैं यह आते रहते हैं और हम लोगों ने चाय पहलेँ और देर देर बाद और यह बभगला देश के हैं और उनके बच्य वगएरा भी यही रहते है और यहां पे फिर भू चले गए राम क्रिशन जो हैं यहां खेल रहे हैं और राम ऐसे टावर बनाता है और क्रिशन जाके सब भी All देता है उसके बार तो इन गोश्य जाता है यही करते हैं जब उसको नहीं जरूर देंगे मैं मिलती हूँ आपसे न्यु ब्लॉग में अपना बहुत क्याल रखिये बाई बाई